दोस्तों, अगर आप भी SBI bank में एटीएम कार्ड बनवाने के लिए बहुत ज़्यादा परेशान हैं, लेकिन आपको कोई ऐसा तरीका नहीं मिल पा रहा है जिस तरीके को फॉलो करके आप यहां पर ऑनलाइन घर बैठे एटीएम कार्ड के लिए अप्लाई कर सकें, तो आज आप हमारी बिल्कुल सही वीडियो के ऊपर आ चुके हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको SBI bank का एटीएम कार्ड अप्लाई करना सिर्फ पाँच मिनट के अंदर बताने वाला हूं, क्योंकि दोस्तों एटीएम कार्ड अप्लाई करने का प्रोसेस तो एक छोटा बच्चा भी यहाँ पर कर सकता है, लेकिन दोस्तों एटीएम कार्ड जब आपके घर पर रिसीव हो जाता है तो आपके मन में भी काफ़ी सारे यहाँ पर क्वेश्चन चलते रहते हैं कि जब हमारे घर पर एटीएम कार्ड रिसीव होगा तो क्या उस एनवलप के अंदर जो आपके घर पर पोस्टमैन डिलीवर करता है हमें यहाँ पर एटीएम कार्ड का पिन देखने के लिए मिल जाता है, या फिर दोस्तों काफ़ी सारे भाई ऐसे होते हैं जो यहाँ पर जिनके आधार कार्ड में एड्रेस कोई और होता है एंड करंट टाइम में वो यहाँ पर सर्विस कर रहे होते हैं किसी और एड्रेस पे, तो क्या वो उस एटीएम कार्ड को अपने सर्विस वाले एड्रेस पे डिलीवर करवा सकते हैं या फिर नहीं। अगर आपके भी दोस्तों इस तरह के काफ़ी सारे क्वेश्चन हैं, सो आज की इस वीडियो में आपके सब क्लियर होने वाले हैं। सो बिना किसी देरी के आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों अगर आप भी यहाँ पर अपने सेविंग बैंक अकाउंट के ऊपर SBI bank का न्यू एटीएम कार्ड अप्लाई करना चाहते हैं, वो भी दोस्तों घर बैठे अपने मोबाइल फोन का यूज करके, सो अब मैं आपको सिखाने वाला हूं कि आप यहां पर योनो SBI एप्लीकेशन के थ्रू न्यू एटीएम कार्ड के लिए कैसे अप्लाई कर सकते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल दोस्तों आपको अपने स्मार्टफोन के अंदर योनो SBI की एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसे इंटरफेस निकल के आ जाता है जैसे कि आप स्क्रीन के ऊपर देख रहे होंगे। यहाँ पर दोस्तों इस योनो एप्लीकेशन का जो भी आपने एमपिन क्रिएट कर रखा है वो एमपिन यहाँ पर आपको एंटर कर देना है एंड then आप योनो एप्लीकेशन के अंदर लॉगिन हो जाएंगे। अब दोस्तों इस एप्लीकेशन का मेन इंटरफेस हमारे सामने निकल के आ चुका है। न्यू एटीएम कार्ड के लिए अप्लाई करने के लिए हमें इस दोस्तों इस कार्ड वाले सेक्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद हमारे सामने माई डेबिट कार्ड वाली टैब निकल के आती है, इस पर हमें क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों हम इस पर क्लिक करते हैं आप यहां पर देख सकते हैं फर्स्ट ऑफ ऑल हमें यहां पर हमारे अकाउंट का बैलेंस हो जाता है। Then दोस्तों अगर हमारे अकाउंट पे ऑलरेडी कोई यहां पर आपने एटीएम कार्ड इशू करा रखा है लेकिन वो एटीएम कार्ड आपका खो चुका है या फिर आपका एटीएम कार्ड वो बेकार हो चुका है, लेकिन उसका यहां पर वर्चुअल फॉर्मेट आपको यहां पर शो हो जाता है। वर्चुअल फॉर्मेट किस तरह से आपको शो होता है मैं आपको स्क्रीन के ऊपर शो कर दूंगा। आपको यहां पर इस तरह का एक एटीएम कार्ड आपको लिखा हुआ मिल जाएगा। लेकिन दोस्तों अगर आपको यहां पर कुछ भी यहां पर एटीएम कार्ड शो नहीं होता है, आप यहां पर न्यू एटीएम कार्ड के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको यहां पर रिक्वेस्ट न्यू कार्ड पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं अब दोस्तों आपको यहां पर स्टार्टिंग में आपका अकाउंट नंबर शो हो जाता है। Then दोस्तों आपको यहां पर अपना एटीएम कार्ड का टाइप सेलेक्ट करना होता है कि आप यहां पर वर्चुअल एटीएम कार्ड बनवाना चाहते हैं या फिर आप यहां पर फिजिकल एटीएम कार्ड बनवाना चाहते हैं। वर्चुअल एटीएम कार्ड आपके घर पर डिलीवर नहीं किया जाता है, वो सिर्फ आपको योनो एप्लीकेशन के अंदर उसका एक वर्चुअल फॉर्मेट आपको यहां पर मिल जाता है आपके घर पर कोई भी एटीएम कार्ड आपको नहीं आता है। लेकिन दोस्तों अगर आप फिजिकल एटीएम कार्ड बनवाएंगे तो आपके घर पर एक फिजिकल एटीएम कार्ड भी यहाँ पर इंडियन पोस्ट के थ्रू यहाँ पर डिलीवर किया जाएगा। जैसे दोस्तों आप यहाँ पर फिजिकल पर क्लिक करते हैं, एक मैसेज आपको शो होता है कि आप यहाँ पर वर्चुअल एटीएम कार्ड बनवाएं एंड आप यहाँ पर ग्रीन बैंकिंग को सपोर्ट करें। तो आपको यहाँ पर सिंपली नो पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप नो पर क्लिक करेंगे, अब यहाँ पर आपको अपना एटीएम कार्ड का वेरिएंट सेलेक्ट करना होगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपके सामने काफी सारे जो एटीएम कार्ड के वेरिएंट होते हैं वो आपको यहाँ पर शो हो जाते हैं। तो सारे वेरिएंट आपको यहाँ पर अच्छे से रीड कर लेने हैं कि आप यहाँ पर किस वेरिएंट का एटीएम कार्ड बनवाना चाहते हैं। अगर आप यहाँ पर वीज़ा या फिर रुपए ग्लोबल या फिर वीज़ा ग्लोबल आप यहाँ पर बनवाते हैं तो इस एटीएम कार्ड से आप यहाँ पर एक दिन में एसबीआई के एटीएम में जाकर अप्रोक्स चालीस हजार रुपए विड्रॉल कर सकते हैं। अगर दोस्तों आप यहाँ पर मास्टर पे पास इंटरनेशनल कॉन्टैक्टलेस या फिर मास्टर ग्लोबल आईओसीएल कॉन्टैक्टलेस का आप कार्ड बनवाते हैं तो दोस्तों इनकी यहाँ पर आपको फीस भी लगभग पाँच सौ रुपए से ज़्यादा पे करनी होती है। लेकिन इनसे भी आप दोस्तों एक दिन में एसबीआई के एटीएम में जाकर चालीस हजार से ज़्यादा विड्रॉल कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों मैं आपको यहाँ पर हमेशा रिकमेंड करूंगा कि आप दोस्तों यहाँ पर वीज़ा ग्लोबल को सेलेक्ट करें, क्योंकि वीज़ा ग्लोबल में आपको काफ़ी अच्छे फीचर्स देखने के लिए मिल जाते हैं। तो हमने भी दोस्तों वीज़ा ग्लोबल को सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद हमारा यहाँ पर हमें परमानेंट एड्रेस शो हो रहा है या फिर हमारा कोरस्पॉन्डेंट एड्रेस हमें शो हो रहा है। तो जिस भी एड्रेस पे हम इस एटीएम कार्ड को डिलीवर करवाना चाहते हैं उस एड्रेस को हमें यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है एंड then हमें टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है एंड यहाँ पर हमें सिंपली नेक्स्ट वाली टैब के ऊपर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर के ऊपर एक यहाँ पर ओटीपी सेंड की जाती है, वो ओटीपी हमें यहाँ पर एंटर कर देनी है एंड then हमें सबमिट वाली टैब के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप यहाँ पर सबमिट पर क्लिक करते हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा दोस्तों जो एटीएम कार्ड अप्लाई करने का प्रोसेस था वो हमारा सिर्फ दो मिनट के अंदर कंप्लीट हो चुका है, जैसे कि आपने आज की इस वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस सीख लिया है। सो दोस्तों इस तरह से आप यहाँ पर घर बैठे एसबीआई बैंक का एटीएम कार्ड सिर्फ अपने मोबाइल फोन का यूज करके योनो एसबीआई एप्लीकेशन के थ्रू अप्लाई कर सकते हैं।
एंड दोस्तों अब मैं आपसे बात कर लेता हूं उन सवालों के बारे में जो दोस्तों अक्सर आपके दिमाग में चलते रहते हैं। जब दोस्तों एटीएम कार्ड अप्लाई करने के लगभग 10 से 15 दिन के बाद आपके एड्रेस पे जब वो डिलीवर कर दिया जाता है तो जो आपके घर पर एनवलप यानी कि लिफाफा आपको रिसीव होता है, क्या उसके अंदर आपको एटीएम कार्ड का पिन मिल जाता है या फिर नहीं? तो मेरा आंसर है आपको कोई पिन नहीं मिलता है। अब दोस्तों करंट टाइम में एसबीआई बैंक का एटीएम कार्ड जब आपको रिसीव होगा तो आपको अपने उस एटीएम कार्ड का पिन जनरेट करने के लिए नियर बाई किसी एटीएम मशीन के अंदर जाना होगा। एटीएम में जाकर पिन जनरेट किस तरह से करते हैं मैंने उस पर ऑलरेडी वीडियो बना रखी है, उसकी लिंक आपको ऊपर आई बटन में एंड नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। उसे देखकर आप अपने एसबीआई बैंक का एटीएम कार्ड का पिन जनरेट करने का प्रोसेस सीख सकते हैं। एंड दोस्तों दूसरा सबसे बड़ा जो क्वेश्चन आप सभी के दिमाग में चलता रहता है कि सर हमारे आधार कार्ड में हमारा गांव का एड्रेस है, लेकिन करंट टाइम में हम यहाँ पर जॉब या बिजनेस किसी दूसरे शहर में कर रहे हैं, तो क्या वो एटीएम कार्ड हमारे उस जॉब वाले एड्रेस पे डिलीवर कर दिया जाएगा या फिर नहीं?
तो मैं आपको बताना चाहता हूं बिल्कुल आपके एड्रेस पे डिलीवर कर दिया जाएगा। लेकिन दोस्तों अपने जॉब वाले एड्रेस पे डिलीवर करवाने के लिए आप जब एटीएम कार्ड के लिए ऑनलाइन अप्लाई करें तो आप यहां पर अपना कोरस्पेंडेंस एड्रेस जो यहाँ पर आपको मैनुअली फिल करने का ऑप्शन आता है वो आप यहाँ पर अपना जॉब वाला एड्रेस फिल कर दे। एंड जब यहाँ पर डिलीवरी एड्रेस आपसे पूछा जाए तो वहां पर आप अपना जॉब वाला एड्रेस ही फिल करें तो आपका जो एटीएम कार्ड होगा वो आपके उस जॉब वाले एड्रेस पर डिलीवर कर दिया जाएगा। तो दोस्तों अगर आपका इन सभी सवालों से अलग कोई अदर सवाल है तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर पूछ सकते हैं। अगर दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को एक लाइक करके सभी के साथ शेयर कर दीजिए। एंड अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं इसी तरह की बैंकिंग की वीडियो आपके लिए लाता रहता हूं। हम आपसे मिलेंगे फिर किसी दिन फिर किसी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।